Hello students and welcome back to channel Siraj shaikh degree study. आज Capital Gain का लेक्चर नंबर 6 होगा जिसमें हम कवर करेंगे नए points of capital gain. Start करेंगे आज का क्लास। आज के क्लास में फिर से एक बार हम लोग डिस्कस करने वाले हैं income from capital gain. This will be the last class for capital gain. पिछले क्लास के अंदर हमने 54C का डिडक्शन, 54 का डिडक्शन देखा था। जब आप घर परचेज करते हो तो 1 2 3 याद है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं बॉन्ड्स के ऊपर। लास्ट लेक्चर में हमने इतने सम्स कंप्लीट कर लिए थे। टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 223 अनसॉल्व सम है, शायद बीकॉम के टेक्स्ट बुक से किया है। सॉल्व अनसॉल्व देख लो कौन सा है, सॉल्व है। पेज नंबर 223 में सॉल्व सम नंबर 26, ध्यान दो। Are sell a residential building at Jodhpur for 15 lakhs on 1 July 23. Date important है, कभी घर बेचा है उसने? 1 जुलाई 23 को, ठीक है, हमने घर बेचा है 1 जुलाई 23। The building was acquired for one lakh fifty thousand on 1 June. आपने घर कभी खरीदा है? 2005 में, कंसीडर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। She pay brokerage at the 2% at the time of sales. Sales के टाइम पे उसने ब्रोकरेज पे किया है, मतलब ये क्या करना है, माइनस करोगे, आया नहीं। She invested 7 lakhs in purchasing a residential building in December 23. Building खरीदने में इन्वेस्ट किया है, कितना पैसा इन्वेस्ट किया है? 7 lakh. And deposited 2 lakhs under section 54 EC in the bonds of NHAI redeemable after 3 years on March 24. Very important, very important and very important point. इस सम का important point है। Compute capital gain chargeable to the tax for the assessment year and so on. सबसे पहला फुल वैल्यू फॉर कंसिडरेशन, कितने में घर बेचा है? घर कितने में बेचा है? 15 लाख। माइनस खरीदा कितने में था? 1.5 लाख रुपए में, लेकिन 2005 में खरीदा था। तो इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे होगा? 1,50,000 इंटू करंट ईयर का वैल्यू कितना है? 348। 2005 में इंडेक्स कितना था? 113। तो 1.5 लाख इंटू 348 डिवाइड बाय 113 करो। आज उसका कीमत कितना आ रहा है?
Four lakh sixty one thousand nine hundred and forty seven उसका कीमत। उसके अलावा उसने ब्रोकरेज भी दिया था, कितना परसेंट? अभी किस पे कैलकुलेट करेंगे? जितने में तुमने घर बेचा है। क्लियर बोला है at the time of sale, तो पंद्रह लाख का टू परसेंट कैलकुलेट करो, तीस हजार। तो टोटल यही मेरा एक्सपेंसेस है, four lakh ninety one nine forty seven, पंद्रह लाख में से माइनस कर दूंगा तो Income from Capital Gain इतना आना चाहिए, बराबर ten lakh eight thousand zero fifty three मेरा इनकम होना चाहिए। अब इस इनकम को मैंने इन्वेस्ट किया रेसिडेंशियल घर खरीदने में, कितना पैसा लगाया? बॉन्ड्स में कितना पैसा लगाया? तो घर का डिडक्शन आएगा अंडर सेक्शन फिफ्टी फोर में, purchase of new residential house सात लाख रुपए। बॉन्ड्स में कितना पैसा लगाया, कौन से तारीख को लगाया? घर कभी बेचा था? जुलाई, फर्स्ट जुलाई, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, खत्म। बॉन्ड्स में आप इन्वेस्ट करते हो, चाहे वो एनएचआई हो, आरईसी हो, किसी छह महीने के अंदर इन्वेस्ट होना चाहिए। आपने छह महीने से ज्यादा टाइम ले लिया, अब जब छह महीने से ज्यादा टाइम लिया है दो लाख इन्वेस्ट करने के लिए, तो गवर्नमेंट आपको इसका डिडक्शन नहीं देगी, मतलब फिफ्टी फोर ई सी का डिडक्शन मिलेगा नहीं। इधर अपने को मिला था क्योंकि यहाँ पे हमने जब देखा था ये दस लाख, तो यहाँ पे उसने जो इन्वेस्टमेंट किया था विद इन सिक्स मंथ्स था, उधर डिडक्शन मिला, यहाँ पे मिलेगा क्या? डन है यहाँ तक पक्का? मतलब दस लाख में से सात लाख जाएगा तो तीन लाख आठ हजार fifty three will be my. Any doubt? समझा ये पक्का? चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट सम की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट सम क्या दिया। पेज नंबर टू ट्वेंटी फोर पे सम नंबर ट्वेंटी सेवन, सिमिलर सम, कुछ भी हार्ड एंड फास्ट नहीं है। Jayesh Karnik acquired residential property, acquired मतलब खरीदा। कभी खरीदा है भाई साहब ने घर, जरा देखो दो हज़ार एक के पहले। कभी खरीदा है दो हज़ार एक के पहले। कितने में खरीदा था? दो लाख। तो ये कंसीडर होगा क्या? नहीं, इसको दो हज़ार एक के वैल्यू से कंपेयर करेंगे, विच एवर इज हायर वो मेरा खरीदने का भाव होगा। अगर आपका घर आप दो हज़ार एक के पहले खरीदते हो, दो हज़ार एक एक आपका बेस पॉइंट है, अगर आप इसके पहले घर खरीदते हो तो आपने जितने में खरीदा है वो भाव और दो हज़ार एक का भाव क्वेश्चन में दिया जाएगा, जिसे आप एफ एम वी कहते हो, फेयर मार्केट वैल्यू। उसको हम दोनों को कंपेयर करेंगे, जो हायर रहेगा वो मेरा खरीदने का भाव बन जाएगा। क्लियर है शीतल? तो यहाँ पे उसने क्लियर बोला है थर्टी फर्स्ट मार्च को मैंने दो लाख में खरीदा था। आगे दिया उसने इंफॉर्मेशन में एफ एम वी, देखो फेयर मार्केट वैल्यू 2001 में उसका वैल्यू कितना है, दो लाख चालीस। इन दोनों में बड़ा कौन सा है, दो लाख चालीस। तो ये मेरा खरीदने का भाव हो जाएगा। बात समझा? फिर मैंने इंप्रूवमेंट इंप्रूवमेंट किया है 94-95 में, 2001 के पहले का इंप्रूवमेंट कंसीडर किया नहीं जाएगा। 2006-7 लिया जाएगा, 15-16 लिया जाएगा, 16-17 लिया जाएगा। ये सब इंप्रूवमेंट का खर्चा आपके सेल्स में से माइनस किया जाएगा। क्लियर? आगे प्रॉपर्टी कभी बेचा है उसने 25 जनवरी 2024, कितने में? एक करोड़ अस्सी लाख। तो ये मेरा एक करोड़ अस्सी लाख क्या है? Sales value. He acquired new residential house 58 lakh rupees का नया घर खरीदा है। जब नया घर खरीदा तो डिडक्शन तो मिलेगा। कभी खरीदा है? 19 मार्च 2024। घर के लिए 3 साल का टाइम होता है, तो ये तो अभी भी बेचा, अभी खरीद लिया तो चलने वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ही ऑल्सो इन्वेस्टेड 15 lakh in R E C, rural electrification corporation limited में, बॉन्ड्स में। कौन से तारीख को? 20 मार्च। ठीक है, घर कभी बेचा था? जनवरी में, फरवरी मार्च, 3 महीने के अंदर ही पैसा इन्वेस्ट किया, मतलब उसको इधर डिडक्शन मिलेगा। एक्सपेंसेस फॉर ट्रांसफर, ये जो घर ट्रांसफर करने का खर्चा आया कितना आया? 75,000। बस, और कुछ है क्या? चलिए, सबसे पहला फुल वैल्यू फॉर कंसिडरेशन। भाई फुल वैल्यू फॉर कंसिडरेशन कितने में बचा? एक करोड़ अस्सी lakh minus index cost of acquisition. कितने में घर खरीदा था? बराबर दो लाख चालीस में घर खरीदा था। हाँ, तो दो लाख चालीस इंटू करंट ईयर का इंडेक्स कितना, बेस ईयर का इंडेक्स कितना, तो यहाँ पे two lakh forty into three forty divided by hundred, eight lakh thirty five thousand two hundred. कोई इंप्रूवमेंट इंप्रूवमेंट, हाँ रे सर बहुत सारा इंप्रूवमेंट किया है, ये वाला तो नहीं आएगा बट ये तीनों आने वाला है। एक लाख बीस हजार into three forty eight divide by दो हजार छह सात का कितना, एक सौ बाईस। तो यहाँ पे इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट ले लिया three lakh forty two two ninety five. फिर 4 लाख का इंप्रूवमेंट किया है, कौन से ईयर में? 15-16। देखो 15-16 का कितना है, 254। तो चार lakh three forty eight divide by two fifty four, five lakh forty eight zero thirty one. अरे समझा? थर्ड 3,80,000 का इंप्रूवमेंट है, तो तीन लाख अस्सी कौन से ईयर में? सोलह सत्रह, three hundred and sorry two hundred and sixty four. चलो कैलकुलेट करो, बताओ। Five lakh nine hundred and nine. और कुछ है क्या? नहीं। ब्रोकरेज ट्रांसफर एक्सपेंसेस था कुछ, इधर तो अपन ने देखा था, ये 75, ट्रांसफर एक्सपेंसेस 75। तो इन शॉर्ट ये टोटल खर्चा अपने को इसमें से माइनस करना है। तो सब लोग इसका टोटल ले लो, कितना आ रहा है बताओ।
Eight lakh thirty five two hundred, three lakh forty two two ninety five, five lakh forty eight zero thirty one, five lakh nine hundred and nine, seventy five thousand. Calculator नहीं है क्या अपने पास? एक कर रहा है, बाकी अपन देख ही रहे हैं ना। भावेश कैलकुलेटर नहीं ना, नहीं ना है तो निकाल। Twenty three lakh one thousand four hundred and thirty five. एक करोड़ अस्सी लाख में से तेईस लाख माइनस करेंगे तो अपने को आएगा one crore fifty six lakh ninety eight thousand five sixty five. ये मेरा इनकम है। लेकिन शीतल, मैंने उस पैसे को घर में भी इन्वेस्ट किया, तो जब घर में इन्वेस्ट किया तो 54 का डिडक्शन मिलेगा, exemption under section 54, purchase of new residential house कितने में परचेज किया है? 50, पूरा का पूरा माइनस होगा। उसके अलावा मैंने बॉन्ड्स में भी पैसा लगाया है तो उसका डिडक्शन मिलेगा 54 EC। REC में कितना लगाया मैंने पैसा? 15 लाख, तो पूरा 15 लाख का डिडक्शन मिलेगा। तो 58 प्लस 15 करो कितना आ रहा है? 73 लाख। एक करोड़ छप्पन लाख में से 73 माइनस करोगे, लॉन्ग टर्म Capital Gain कितना आ रहा है? ये मेरा total income from capital gain. Topic समझा क्या है? पक्का समझा? तो यहाँ पे topic of income from capital gain wind up करता हूँ। नेक्स्ट क्लास में हम अदर सोर्स स्टार्ट करते हैं। नॉर्मली मैं अदर सोर्स पढ़ाता नहीं हूँ, लेकिन इस साल टाइम है तो इसके लिए अदर सोर्स, बिकॉज जब टोटल इनकम लेंगे ना अपन, तो टोटल इनकम में इनडायरेक्टली टोटल अदर सोर्स हो ही जाता है, बिकॉज आपको चारों सोर्स आ गए। सैलरी कैसे कैलकुलेट करना है, बिजनेस कैसे कैलकुलेट करना है, हाउस कैसे कैलकुलेट करना है, कैपिटल, ये आपको आ गया, तो जो बच गया वो सब income, income from other source में ही, बराबर है। इसलिए मैं वो नॉर्मली करवाता नहीं हूँ, मैं टोटल इनकम करवाता हूँ डायरेक्ट, और टोटल इनकम के अंदर अदर इनकम के साथ ही करवाता हूँ, मतलब salary other income, business other income, house property other income, ताकि आपका अदर इनकम भी साथ में हो जाए। अरे समझा? बट इस साल अपने पास टाइम है तो मैं अदर सोर्स भी करवा देता हूँ, and then will go for the total income के सम्स। और सम कुछ है क्या नहीं, आज के लिए इतना ही करते हैं। होपफुली वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.